है गाइस, सो आज के वीडियो में हम देखेंगे dynamic programming. Dynamic programming क्या होती है, कैसे करते हैं, इसमें क्या-क्या चीज़ें होती हैं, वो सब चीज़ें हम देखेंगे। इसके बाद हम सॉल्व करेंगे। बेसिकली सबसे प्रोग्राम, क्योंकि हम जब तक कोई चीज़ सॉल्व नहीं करेंगे तब तक हम समझ नहीं पाएंगे कि उसका यूज़ होता क्यों है, तो एप्लीकेशन क्या है उसकी। तो फिबोनाची नंबर्स का एक जो प्रोग्राम है वो हम यहाँ पे सॉल्व करेंगे लीट कोड का, और समझेंगे कि dynamic programming क्या होती है, क्यों होती है और कैसे इसका यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले dynamic programming करने के लिए आपको एक चीज़ पता होना चाहिए जो कि है सिंपल कि आ, इसको करने के लिए आपको सबसे पहले आना चाहिए recursion. तो recursion क्या होता है वो चीज़ हमें समझनी पड़ेगी। कोई भी फंक्शन जो अपने आप को दोबारा कॉल करे या फिर रिपीटेडली करता रहे जब तक उसकी कोई एक बेस कंडीशन होगी वो ट्रू ना हो जाए। तो जैसे कि मैंने आपको एक पिछले वीडियो में अपना समझाया भी था कि जैसे कि हमारे पास एक सिंपल फंक्शन है factorial का, फैक्ट, इसमें हमने कोई एक नंबर दिया जिसका हमें factorial निकालना है, ठीक है, जो कि हो गया एन। इसके अंदर हमने क्या किया, जो फैक्ट फंक्शन है ये इसको बार बार कॉल किया। कैसे? जो भी नंबर हमें मिल रहा है, ठीक है, पहले उसमें मल्टीप्लाई कर देते हैं हम नेक्स्ट नंबर की, यानी कि एन माइनस वन की, ठीक है। और अब ये बार बार इसको कॉल करता चला जाएगा, करता चला जाएगा, करता चला जाएगा, बट ये रुकेगा कब? क्योंकि अगर हम रोकेंगे नहीं इसे तो फिर ये हमेशा चलता ही चला जाएगा। तो इसके लिए हमें इसको रोकना पड़ेगा। इसको सॉरी मैंने यहाँ पे गलती कर दी, ये नहीं करना है, n into fact n minus one करना है। वैल्यू नहीं, वैल्यू तो हमें मिलेगी ना, ना तो n into fact n minus one. तो इसमें क्या होगा, पहले जैसे हमारे पास फाइव है सपोज, तो five into fact of four, फिर four into fact of three, three into fact of two, two into fact of one. अब एक चीज नोटिस करना, क्या हमें factorial ऑफ वन पता है या नहीं पता है? क्या हमें वन का factorial ऑलरेडी नहीं पता है? अगर मैं कहूँ फैक्ट ऑफ जीरो तो आप मुझे क्या दोगे? फैक्ट ऑफ जीरो आपके लिए क्या है? फैक्ट ऑफ जीरो तो जीरो ही हो गया, I don't think so. Next, इसके अलावा तो कुछ हो नहीं सकता। अगर मैं फैक्ट ऑफ वन लगाऊं तो वन का factorial वन ही नहीं होगा? हाँ होगा भाई। तो क्या अगर हम यहाँ पे चेक कर लें कि जैसे ही हमारी एन की वैल्यू वन हो तो नीचे ना जाओ, डायरेक्ट यहीं से रिटर्न हो जाओ, वन दे दो। तो जैसे इसकी वैल्यू वन होगी ये रिटर्न कर देगा वन, तो हमें एक नंबर की वैल्यू मिल जाएगी which is fact of one, और इसी नंबर के मदद से हम आगे के जो फैक्ट हैं उनको निकाल लेंगे। सपोज जैसे कि हमने हमें निकालना है फैक्ट ऑफ टू, तो हमने दे रखा है return n into fact of one, n minus one है तो टू माइनस वन क्या हो गया वन। अब टू क्या है हमारा, एन क्या है टू, एफ ऑफ टू यानी two into f of one, two minus one तो वन। अब फैक्ट ऑफ वन की वैल्यू अगर हमें पता है तो हमें फैक्ट ऑफ टू की वैल्यू मिल जाएगी, am I right? Two into one करेंगे तो हमें टू की वैल्यू मिल गई टू। इसी तरीके से फैक्ट ऑफ थ्री अगर हमें निकालना हो तो हम क्या करेंगे, थ्री इंटू फैक्ट ऑफ टू। अब फैक्ट ऑफ टू की वैल्यू हमें पता है क्या है टू, तो थ्री इंटू टू क्या होगा सिक्स, ये हो गई फैक्ट ऑफ थ्री की वैल्यू। इसी तरीके से हमें सारी वैल्यूज मिलती चली जाएंगी और recursion का काम हमारा यही होता है। तो recursion में आपको सिंपल अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए कि ये बार बार अपने फंक्शन को ही कॉल करता है, उससे हमें कुछ चीज़ें मिलती हैं और ये तब तक काम करता है जब तक इसकी बेस कंडीशन मीट ना हो जाए। तो हमें एक बेस कंडीशन चाहिए होती है, ये जो हमने कंडीशन दे रखी है यहाँ पे, ये है हमारी बेस कंडीशन।
ये हमारी बेस कंडीशन है। तो जब तक बेस कंडीशन मीट नहीं करेगी तब तक ये रिटर्न करता चलेगा। एक बेस कंडीशन मीट हुई मतलब क्या है, इसके बाद हमें कुछ नहीं चाहिए, इसी बेस कंडीशन की मदद से जो हमें रिटर्न मिलेगा उससे हम ये वाली जो हमारे कंडीशन है इसको फुलफिल करेंगे और यहाँ से वैल्यूज़ को कैलकुलेट करेगा वो, ठीक है। तो ये तो हो गया। अब पहले समझते हैं एक्चुअली क्या होता है dynamic programming. ये तो हो गया recursion का काम। अब dynamic programming का क्या काम है? तो dynamic programming में दो चीज़ें होती हैं। अब हमने recursion तो देख लिया, recursion का मतलब क्या है, recursion हो गया कि रिपीटेडली हम करते चले जाएं करते चले जाएं। dynamic programming क्या होती है कि हमें अगर कोई बड़ा टास्क मिल रहा है, ठीक है, उसको अगर हम छोटे छोटे स्मॉल पार्ट्स में प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकें। जैसे कि हमने फैक्ट ऑफ फाइव निकाला तो five into four into three into two into one, ये थी हमारी बड़ी प्रॉब्लम। हमने उसको छोटा किया, पहले हमने निकाला फैक्ट ऑफ वन, फिर हमने निकाला फैक्ट ऑफ टू, फिर हमने निकाला फैक्ट ऑफ थ्री, फिर हमने निकाला फैक्ट ऑफ फोर, फिर हमने निकाला फैक्ट ऑफ फाइव। तो ये हमने इसको छोटा कर दिया। हर एक प्रॉब्लम को जित छोटे से छोटा करते चलेगा और फिर हम छोटे छोटे प्रॉब्लम्स को जोड़ के हमने एक बड़ी प्रॉब्लम को सॉल्व कर दिया। ये तो हो गया हमारे डायनेमिक प्रॉब्लम के हम कैसे सब प्रॉब्लम उसको कन्वर्ट करके फिर उसको सॉल्व करते हैं। अब dynamic programming क्या है कि जिस चीज़ को आप रिमेंबर कर सको, क्योंकि अगर आपको ये प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना है तो हमें रिमेंबर करना पड़ेगा, यानी कि कोड को पता होना चाहिए कि उसकी सब प्रॉब्लम का काम क्या है। अब रिमेंबर कैसे होता है? दो तरीके से रिमेंबर होता है, एक होता है tabulation मेथड, एक हो गया आपका tabulation मेथड, और एक होता है आपका मेमोराइजेशन मेथड। अब tabulation मेथड हो गया, फिर मेमोराइजेशन मेथड हो गया। tabulation मेथड जो होता है आपका वो डाउन bottom up approach पे चलता है, और ये हो गया bottom up approach. और memoisation मेथड आपका जो होता है वो आपका वर्क करता है top down approach. तो बॉटम अप और टॉप डाउन, इससे इसका मतलब क्या हुआ बेसिकली? तो अगर आप यहाँ पे देखोगे कि हमने पहले क्या किया, हमने क्या किया, फाइव पे गए पहले हमने, तो यानी कि हम पहले ही टॉप वाला जो इंडेक्स है उस पर वर्क कर रहे थे, फिर हम फोर पे आए, फिर हम थ्री पे आए, फिर हम टू पे आए, फिर हम वन पे आए। तो ये हमारी क्या हुई, टॉप से डाउन तक की अप्रोच। tabulation में क्या होता है, हम स्टार्ट यहाँ से करते हैं, फिर यहाँ फिर हम ऊपर जाते हैं एक एक करके, ठीक है। तो ये होती है हमारी tabulation मेथड। अब tabulation मेथड में क्या होता है कि हम क्या करते हैं, सारी जो हमारे पास वैल्यूज़ होती हैं उनको स्टोर करते हैं। मेमोराइजेशन में क्या है, हम उसको जहाँ पे हमें चाहिए, मतलब आपको क्या कहते हैं, जितना हमें चाहिए उतना ही हम उसको रिजॉल्व करते हैं, सबको नहीं यूज़ करते, तो सेव करते हैं। तो tabulation में हमने जैसे अगर मैं एक यहाँ पे सिंपली क्या करता, आ, अगर जैसे कि अगर two one one two three four five है ना, तो अगर मैं इसका array बना लूँ एक और फाइव array की वैल्यूज़ को स्टोर कर दूँ, तो एक दो तीन चार, तो अगर मैं इसके पाँच ब्लॉक्स हो गए ना। अब मैं क्या करूँ कि सबसे पहले मैं कैलकुलेट करूँ, मैंने एक लूप चलाया आई से आई ज़ीरो टू फाइव से ज़ीरो टू फोर बेसिकली Not zero to four, one to five कर लेते हैं क्योंकि हमें यहाँ पे वही चाहिए होगा। तो वन टू फाइव हो गया ये। Let's rub it and write it again. तो for loop zero to one to five. Okay, सबसे पहले हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे, मल्टीप्लाई कर रहे हैं किससे, जो हमारा नंबर है ऑलरेडी। तो एक हमने क्या किया, फैक्ट का वेरिएबल बनाया जो जिसकी वैल्यू क्या रखी हमने, इनिशियल वैल्यू हमने रख दी वन, क्योंकि हमें पता है वन का जो factorial है वो वन ही रहता है। तो फैक्ट इनटू हमने कर दिया जो भी आई की वैल्यू है, ठीक है। अब ये एक तरीका हो गया आपका डायरेक्टली करने का, इसको आप करोगे लास्ट में आपको फैक्ट का वेरिएबल मिल जाएगा। अगर मैं इसकी वैल्यू स्टोर करने लगूँ, एक array बना के उसको हम स्टोरी वैल्यूज़ को स्टोर करने लगूँ, तो मैं आपको दिखा देता हूँ कि कैसे हम करेंगे स्टोर। ये हमारा array है और इसमें मैं क्या करने वाला हूँ, कोड लिखने वाला हूँ कि एक हमारे पास array है ए आर, जिसके अंदर हमने जो कि हम बनाएंगे सिंपल, हमें एन का निकाल, फाइव का निकालना है तो हम फाइव बना ले रहे हैं, ठीक है। एन का बनाना है आपको, एन आप निकालेंगे। तो इसमें मैं क्या करूँगा, जीरो इंडेक्स पे ऑलरेडी वन डाल दूंगा। अब हम क्या करेंगे, हमने लूप चलाया आई वन से लेके फाइव तक। अब हमें पता है A R at zero one है, तो A R I equals to one है हमारे पास, तो आई पे हमें क्या वैल्यू स्टोर करनी चाहिए। Now this is interesting, see हमें क्या वैल्यू स्टोर करनी चाहिए A R I at I पे। बेसिकली I क्या है, वन, तो हमें वन लोकेशन पे क्या वैल्यू चाहिए, यानी कि अगर हमें फैक्ट निकालना हो तो हमें पता होना चाहिए कि अगर वन इंडेक्स पे, वन इंडेक्स पे जाए, यानी कि सेकेंड नंबर पे, तो उसका जो आ, आपका क्या कहते हैं वैल्यू है ना, वो टू आनी चाहिए, क्योंकि उस टाइम पे जो factorial है आपका, जो सेकेंड नंबर पे factorial होना चाहिए वो टू होना चाहिए। अब यहाँ पे आप एक और चीज़ कर सकते हैं कि ज़ीरो का एंड आप ज़ीरो ही रख सकते हैं, वन का वन रख सकते हैं, ये स्टोर कर सकते हैं आप बेसिकली, और फाइव तक डायरेक्टली जा सकते हैं, तो पर्टिकुलर इंडेक्स पे आपको उसी का नंबर मिल जाए। ये भी आप कर सकते हैं, ज़ीरो इंडेक्सिंग का ही डायरेक्टली इम्प्लाई कर सकते हैं, बट अगर आप ऐसे करना चाहें तो आप ऐसे भी कर सकते हैं। तो सिंपल इसमें हमें क्या करना है, हमें टू यहाँ पे डालना पड़ेगा किसी तरीके से। अब कैसे करना है ये आपको देखना है। तो हमने एक चीज़ देखी ना कि हमने प्री अगर हमें कोई चीज़ का आ, निकालना था तो हमने कैसे निकाला था। इंटरेस्टिंगली अगर आपने नोटिस किया, हमें जैसे टू का factorial निकालना तो मुझे पता अगर है कि वन का factorial क्या है तो मुझे पता है, तो फिर हम निकाल सकते हैं टू का। क्यों? हम डायरेक्ट उसी नंबर से उसकी मल्टीप्लाई कर दें, है ना। अगर मुझे थ्री का निकालना है तो फिर मुझे टू का factorial अगर पता है तो मेरा काम हो जाएगा, ठीक है। फोर का निकालने के लिए मुझे थ्री का पता होना चाहिए, फाइव का निकालने के लिए मुझे फोर का पता होना चाहिए। एग्जैक्टली यहाँ पे भी हमने यही किया है, factorial पीछे का जो है उसको सेव करते चले जाना है और अगले वाले से मल्टीप्लाई करते चले जा रहे हैं उसी factorial वैल्यू को। ये तरीका हमारा होता है कि बिना स्पेस का यूज़ किए। यहाँ पे हम क्या है, एक स्पेस यूज़ करने वाले हैं जो कि है हमारा ए आर आर, यानी कि array, basically array of n numbers हम यूज़ करने वाले हैं यहाँ पे। अगर मुझे ए आर एट वन की वैल्यू चाहिए, अब हालांकि आप अंडरस्टैंडिंग रखना, ए आर एट वन का मतलब है कि टू का हमें अगर चाहिए, हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, आई प्लस वन को मल्टीप्लाई कर दें अगर A R at I minus one से, तो क्या हमें सारी चीज़ें हमारी मिल जाएंगी हमको? Let's understand, let's see actually क्या होगा अगर मैं ऐसे इसको इम्प्लीमेंट कर देता हूँ। तो हमें वैल्यू को हम क्या करेंगे वाले स्टोर करने वाले हैं एक एक करके। तो मैंने क्या किया है, A R at I zero पे मैंने ऑलरेडी वन फिट कर दिया है, तो वन तो मैंने फिल कर दिया। नेक्स्ट इंडेक्स पे क्या फिल होगा, आई की वैल्यू है वन, हम वन से डायरेक्ट स्टार्ट कर रहे हैं, वन से लेस देन फाइव तक। तो मुझे वन पे वैल्यू चाहिए, वन पे क्या वैल्यू आ रही है, one plus two into A R I minus one, यानी कि वन माइनस जीरो, तो A R I at zero पे जो वैल्यू है उसको हमने मल्टीप्लाई कर दिया टू से, वन प्लस वन यानी टू हो गया, तो टू इंटू टू, तो यहाँ पे टू आ गया। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, अब यहाँ पे वैल्यू हो गई टू, तो अब हमें टू इंडेक्स पे क्या चाहिए, थ्री इंटू टू पे जो वैल्यू है उसी से हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, थ्री इंटू टू यानी कि सिक्स। अगेन थ्री पे क्या आएगी, फोर इंटू सिक्स, क्योंकि आई माइनस वन यानी कि three minus two, two index पे क्या है सिक्स, तो फोर इंटू सिक्स ट्वेंटी फोर। इसी तरीके से नेक्स्ट वाले नंबर पे हमें क्या मिलेगा, वन ट्वेंटी। क्यों, फोर इंडेक्स पे हमें डालना है फोर प्लस फाइव यानी फाइव इंटू ट्वेंटी फोर यानी कि वन ट्वेंटी। तो अब अगर मुझे रिटर्न करना है यहाँ पे, तो मैं डायरेक्टली रिटर्न कर दूंगा A R at N minus one और मुझे मिल जाएगा मेरा नंबर यानी कि वन ट्वेंटी। तो ये आपका जो मेथड है ये है आपका tabulation मेथड, ठीक है। ये factorial का जो recursion मेथड, ये आपका फैक्ट, जो factorial हमने निकाला ये हमने tabulation मेथड से भी निकाल दिया। हमने एक टेबल बनाई है और उसका जो एंड रिजल्ट था वो हमने निकाल दिया, क्योंकि हमें अब हम यहाँ से क्या कर सकते हैं, हमने tabulation बना ली है, अब हमें अगर सपोज फैक्टर ऑफ टू चाहिए तो हम क्या करेंगे, ए आर एट टू निकाल देंगे तो हमें मिल जाएगा। टू माइनस वन करेंगे तो वन इंडेक्स पे जो वैल्यू है वो हमें टू मिल जाएगा उसका। तो इसी तरीके से हम किसी भी नंबर का अब निकाल सकते हैं, बट इसकी रिक्वायरमेंट नहीं होगी अगर आपको, जैसे कि अगर आपको सिर्फ एन का ही निकालना है तो आप इसका इस्तेमाल ऐसे कर सकते हैं, क्योंकि हमें पता है कि हम बस हमें पिछले वाले का factorial चाहिए, दैट्स इट, उसके अलावा हमें कुछ चाहिए ही नहीं, है ना। तो इसलिए एक वेरिएबल का इस्तेमाल करके हम factorial निकाल सकते हैं। अब आते हैं कि हम मेमोराइजेशन मेथड कैसे यूज़ करते हैं। अब मेमोराइजेशन मेथड में इसके लिए आपको नहीं दिखाने वाला हूँ, अब हम डायरेक्टली सॉल्व करेंगे। ओके, सो अब हम क्या करने वाले हैं, fibonacci नंबर का जो प्रोग्राम है वो देखने वाले हैं। ऑलरेडी आपने सॉल्व किया होगा इसको काफ़ी बार, आ, फिर भी हम अब आज क्या करने वाले हैं, आज हम इसको देखने वाले हैं बेसिकली dynamic programming के थ्रू कैसे करते हैं। बाय द वे मैं आपको बता दूं, dynamic programming ही आप करते हैं, ठीक है। आपने जो मेथड यूज़ कर रखा है वो dynamic programming का ही आपने कर रखा है, बस आपको पता नहीं है कि वो dynamic programming का था। ओके, इंटरेस्टिंगली fibonacci नंबर्स होते हैं आपके zero one one two फिर आपका थ्री आएगा, फिर आपका फाइव आएगा, फाइव थ्री एट आएगा, ठीक है। इतना ही मैं अभी कर रहा हूँ, इसके आगे भी आप कर सकते हैं, बट मैं अभी नहीं करूँगा क्योंकि वो बहुत बड़ा हो जाएगा हमारे लिए। तो इंटरेस्टिंगली अगर आप इसको पैटर्न को समझेंगे तो हो क्या रहा है कि ज़ीरो तो ठीक है, वन भी अपना ठीक है, आगे जो नंबर आया है यहाँ पे जो तीसरे नंबर पे, वो पिछले दो नंबर्स का एडिशन है, वन प्लस ज़ीरो वन, फिर one plus two one two, two plus one three, three plus two five, five plus three eight. ये आपकी सब प्रॉब्लम कन्वर्ट होती है, ठीक है। अगर मैं कहूँ, इसका प्रोग्राम लिख दूँ तो हम प्रोग्राम में क्या करेंगे, हमें चाहिए इंट एन, यानी एन नंबर्स तक का हमें फिबोनाची नंबर्स चाहिए, एन नंबर्स तक हमें चाहिए। तो इसमें मैं रिटर्न क्या करूँगा, रिटर्न करूँगा सिंपल, अगर मुझे पता है, अब मुझे अगर फिबोनाची नंबर थर्ड नंबर चाहिए फिबोनाची का, आ, ये यानी कि ये वाला नंबर बेसिकली zero one two three four number चाहिए, ठीक है। फोर्थ नंबर अगर मुझे चाहिए फिबोनाची सीरीज़ का, तो मुझे ये थ्री चाहिए रिटर्न में, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, मुझे अगर पिछले दो नंबर मिल जाएँ तो मैं मुझे मिल जाएगा। तो मैं कह सकता हूँ कि अगर हमें एन माइनस वन यानी कि ये वैल्यू मिल जाए, इसको ऐड कर दूँ मैं अगर इसके पिछले वाली वैल्यू से, तो हमें एफ ऑफ थ्री फोर मिल जाएगा, ठीक है। थ्री और टू पे अगर मिल जाए हमें वैल्यू तो हमें फोर मिल जाएगा, ओके, ठीक है, बिल्कुल सही आता है। अब यहाँ पे एक चीज़ है, अगर आप इसको रिपीटेडली कन्वर्ट चल, करता चला जाएगा, ये चलता चला जाएगा, चलता चला जाएगा, तो वहाँ पे होगा क्या, जैसे ही ये वैल्यू वन होगी तो वन माइनस वन ज़ीरो हो जाएगी। अब ज़ीरो की वैल्यू तो हमें मिलने वाली नहीं, एक तो ये ज़ीरो हो गई, दूसरा क्या है एन माइनस टू किया हमने तो one minus two minus one हो गई, तो माइनस वन की वैल्यू कहाँ से लाओगे, it's not possible, okay. तो हम क्या करने वाले हैं यहाँ पे, बेस कंडीशन लगाने वाले हैं। बेस कंडीशन क्या थी हमारी, अगर n इक्वल्स टू वन है तो हम रिटर्न करेंगे वन, ओके। अगर बेस कंडीशन, अगर हम चेक करेंगे अगर n इक्वल्स टू ज़ीरो है तो फिर हम रिटर्न करेंगे ज़ीरो। अब हमारा प्रोग्राम रन होगा एग्जैक्टली वैसे ही जैसा हम चाह रहे हैं, ठीक है। आ, अब हमें ज़ीरो क्यों लगाया मैं पहले आपको ये बता दूं। तो प्रॉब्लम ये होगी आपको, जैसे आप एफ एन, एन माइनस वन करोगे, एन की वैल्यू जब टू होगी तो टू माइनस वन तो वन हो गया, उसकी वैल्यू तो हमने रिटर्न कर दी है, पर टू माइनस टू यानी ज़ीरो, उसकी वैल्यू अगर रिटर्न नहीं करोगे आप तो उसकी वैल्यू आपको कभी मिलेगी नहीं, और ये रिपीटेडली चलता चला जाएगा, चलता चला जाएगा, ठीक है, वो स्केप कर जाएगा। कैसे स्केप करेगा वो मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। सबसे पहले हम इसका tree बनाएंगे। एक tree का मतलब क्या है, इसमें मैं, मुझे चाहिए था एफ फिबोनाची नंबर, कौन सा नंबर चाहिए था मुझे, तीन तीन छः एक सात, ठीक है। Means check this, zero one two three four five six, six तक हमें चाहिए। सपोज मैंने सिक्स दे दिया, ठीक है। जीरो इंडेक्सिंग ही फॉलो कर रहे हैं, जीरो इंडेक्सिंग इज रिक्वायरमेंट. तो फिब ऑफ सिक्स अगर मुझे चाहिए तो मैंने क्या किया, मैंने कहा पहले जाके फिब ऑफ फाइव निकालो, फिर जाके फाइव फिब ऑफ फोर निकाल दो।
तो हमने कॉल किया दो और मेथड, फिब ऑफ फाइव निकालो, तुम निकालो फिब ऑफ फोर। अब फिब ऑफ फोर बोल रहा है कि मुझे इसके लिए दो चीज़ें चाहिए होंगी। क्या चीज़? फिब ऑफ थ्री और फिब ऑफ टू। फिर फाइव भी बोल रहा है मुझे फिब ऑफ फोर चाहिए होगा और फिब ऑफ थ्री चाहिए होगा। अब बात जब इतनी आगे बढ़ी तो उसके बाद फिब ऑफ फोर बोल रहा है कि मुझे थ्री और टू की वैल्यू चाहिए होगी, थ्री और टू की वैल्यू चाहिए होगी, थ्री बोल रहा है मुझे टू और वन की वैल्यू चाहिए होगी, ठीक है, और टू बोल रहा है मुझे वन और ज़ीरो की वैल्यू चाहिए होगी। वन कुछ नहीं बोल रहा है, वन कह रहा है हम दे देंगे, हमें कोई टेंशन नहीं है भाई, हम डायरेक्ट वैल्यू दे देंगे आपको। ये टू हो गई, ये आपकी वन हो गई। एग्जैक्टली इसमें भी सेम चीज़, f of two, f of one और टू में एफ ऑफ वन और एफ ऑफ ज़ीरो। तो ये हो गया आपका tree, टू में आपका एफ ऑफ वन और एफ ऑफ ज़ीरो। अब इन दोनों का एडिशन करोगे तो टू मिल जाएगा, इन दोनों का एडिशन करोगे तो थ्री मिल जाएगा, इसी तरीके से सबका एडिशन करोगे तो दो सब कुछ मिल जाएगा, ठीक है। यानी कि इन दोनों का एडिशन चाहिए होगा, इन दोनों का एडिशन चाहिए होगा, इन दोनों का एडिशन, इन दोनों का एडिशन, इन दोनों का एडिशन, इन दोनों का एडिशन भी चाहिए होगा, इन दोनों का एडिशन भी चाहिए होगा, सबका एडिशन ही चाहिए, ठीक है। कैसे निकलेगा? Very important question. अगर आप सिंपल समझो, ज़ीरो की वैल्यू हमने ऑलरेडी रिटर्न कर दी, हमने कहा डायरेक्टली भाई वैल्यू ले जाओ जीरो, इसके लिए भी डायरेक्टली वैल्यू ले जाओ वन। अब एफ ऑफ ज़ीरो ज़ीरो मिल गया, एफ ऑफ वन वन मिल गया, टू की वैल्यू निकल आई है ना। हाँ भाई निकल आएगी क्योंकि वन हो गया टू की वैल्यू। एग्जैक्टली वैसे ही यहाँ पे भी एफ ऑफ वन और एफ ऑफ ज़ीरो हमने निकालना पड़ेगा, जो कि हमें मिल जाएगी वन, और एफ ऑफ वन हमें पता ही है वन है, तो वन प्लस वन टू हो जाएगी, तो एफ ऑफ थ्री टू हो जाएगी। हर जगह पे टू होगी क्योंकि हर जगह पे हम निकालेंगे भी, ठीक है। इसी तरीके से यहाँ पे भी इसकी वैल्यू वन हो जाएगी और इसकी वैल्यू भी वन है, इसकी वैल्यू भी ज़ीरो है, तो वन प्लस ज़ीरो वन होगी। तो थ्री प्लस टू, थ्री की वैल्यू क्या होगी, टू की वैल्यू चाहिए होगी, तो टू की वैल्यू क्या है one, F one one two हो गया, तो थ्री की वैल्यू भी टू हो गई। फोर प्लस थ्री निकालना है तो भैया फोर की वैल्यू तो हमें पता नहीं है, टू प्लस वन थ्री करोगे तो फोर की वैल्यू थ्री आ गई, तो थ्री प्लस टू फाइव हो गया, तो फाइव पे वैल्यू फाइव है, फोर पे वैल्यू थ्री है, तो फोर थ्री एट हो गया, तो भैया एट मिल गया। तो इसी तरीके से हम इसको प्रिंट करते चले जाएंगे, ठीक है, दैट्स गुड, नो इशू। अब यहाँ पे इंटरेस्टिंग एक चीज़, ठीक है, इंटरेस्टिंग क्या है, जैसे जैसे इसको रिजल्ट मिलता चला जाता है ये ऊपर ट्रांसफ़र करता चला जाएगा, ठीक है। इसीलिए हम इसको bottom up approach, sorry top down approach बोलते हैं। इसमें क्या है, हम पहले टॉप पे वैल्यू जो निकाल कैलकुलेट करने शुरू करते हैं और बॉटम में सबसे पहले हम इसकी वैल्यू निकाल लेते हैं एक बेस कंडीशन के थ्रू, और फिर उसको ऊपर भेजते चले जाते हैं, भेजते चले जाते हैं, भेजते चले जाते हैं, भेजते चले जाते हैं, ठीक है। तो बेसिकली मैं आपको एक लिख के दिखा देता हूँ कि हमें पता है कि हमारी एफ ऑफ ज़ीरो क्या वैल्यू है, एफ ऑफ वन क्या वैल्यू है, तो एफ ऑफ टू हम निकाल सकते हैं, एफ ऑफ थ्री भी हम निकाल सकते हैं अगर हमें पता है कि एफ ऑफ टू क्या है, which is one plus two, one plus two, one plus one, that is two. अब एफ ऑफ फोर अगर हमें निकालना है तो हमें चाहिए f of three plus f of two. Three की वैल्यू हमें पता है, हाँ पता है, क्या है टू, टू की वैल्यू क्या थी वन, तो टू प्लस वन थ्री हो जाएगी, एफ ऑफ फोर थ्री एग्जैक्टली। अब f of five, f of four मिल जाए अगर तो काम बन जाएगा, एफ ऑफ थ्री मिल जाए तो काम चल जाएगा। दो चीज़ें चाहिए होंगी, फोर की वैल्यू थ्री थी, थ्री की वैल्यू टू थी, तो ये हो गया हमारा फाइव। इसी तरीके से सिक्स नंबर चाहिए होगा हमें, तो एफ ऑफ फाइव मिल जाए प्लस एफ ऑफ फोर मिल जाए, exactly five plus three equals to eight, that's it. अब मैं एक चीज़ आपको बता देता हूँ, ये f of three, f of two, f of one, ये सब है क्या एक्चुअली। अगर आपने मैथमेटिक्स पढ़ा है तो अगर आप मैथमेटिक्स आपने ले रखी होगी, ऑलरेडी ले रखी होगी आई होप, अगर नहीं ले रखी तो आप समझ जाएंगे भी। तो मैथमेटिक्स में हमारे पास एक फंक्शंस होते थे, आ, उसमें क्या हम करते थे, एफ ऑफ एक्स। अब हमने एक इक्वेशन बनाई x square plus four x plus one. इस इक्वेशन की वैल्यू अगर हमें चाहिए तो एक्स की वैल्यू हम देते थे, तो अगर मैं एफ ऑफ वन कर दूं और वन की वैल्यू का मतलब क्या है, एक्स की जगह पर वन अगर हम प्लेस कर दें तो एफ ऑफ वन हमें मिल जाएगा। तो one square plus four into one plus one equals to क्या हो गया, सिक्स। ओके, तो ये इसी तरीके से एफ ऑफ टू निकलता है, इसी तरीके से एफ ऑफ थ्री निकलता है। तो ये जो फंक्शन है ना, एग्जैक्टली सेम ये भी फंक्शन ही है। इसमें बस हम वैल्यू भेजते हैं और ट्राई करते हैं, यानी कि मतलब हम इसमें क्या करते हैं, वैल्यू भेजते हैं और वहाँ से एक नंबर निकल के आता है। उस नंबर को हम फिर दूसरी जगह पे भेज देते हैं कि भैया हमें इसका नंबर पता है, अब इसका नंबर हमें निकाल के दो, ठीक है। इस तरीके से ये वर्क करता है। अब इसमें मेमोराइजेशन कैसे होता है, इसको हम कैसे tabulation मेथड कैसे होता है, वो चीज़ हम देखते हैं। तो अभी हमने क्या किया, recursion अप्लाई किया। इसमें आपने नोटिस करी कि हम f of two, f of three, f of four बार बार निकाल रहे हैं, कहीं जगह पे मल्टीपल टाइम्स है, ऑलरेडी हमें पता भी है फिर भी हम निकाल रहे हैं उसका।
तो ये चीज़ अगर आपने नोटिस किया यहाँ पे एफ ऑफ फाइव हमने तोड़ा, एफ ऑफ फोर और थ्री में, फोर को हमने थ्री और टू में तोड़ा, थ्री को हमने टू और वन में तोड़ा, फिर हम फोर को यहाँ पे दोबारा तोड़ रहे हैं और फिर थ्री को भी दोबारा तोड़ रहे हैं। तो इस तरीके से मल्टीपल टाइम्स हम इसको तोड़ रहे हैं। इसीलिए इसकी जो space complexity जाती है स्टैक में जो हम डेटा स्टोर करते चले जा रहे हैं बार बार, क्योंकि ये फंक्शन कहीं ना कहीं स्टोर होंगे जब तक इसकी बेस वैल्यू हमें ना मिल जाए किसी भी फंक्शन की, जब तक तब तक ये रिजॉल्व करना नहीं शुरू करता है, तो तब तक इसको स्टैक में ये स्टोर करके रखता है, ठीक है। तो ये एक तो स्पेस जाएगा, दूसरा आपका time complexity, आप इसको बार बार परफॉर्मेंस दे रहे हैं, आप इसको फंक्शन को जो है बार बार कॉल कर रहे हैं। कितनी बार कॉल किया आपने, टू the power N, ये एक्सपोनेंशियल time complexity में जाता है। अब to the power N क्यों है, अगर आप इसको कैलकुलेट करेंगे तो आपने क्या किया, इसको दो कंडीशंस में तोड़ा, ठीक है। फेब ऑफ सिक्स को आपने क्या किया, जो एन था उसको आपने दो कंडीशन में तोड़ा, इसको दो दो कंडीशन है, तो ये टू हो गया। अब ये टू जो कंडीशंस हैं ये एक्सपोनेंशियली ग्रो होते चली जाएंगी, एक से ये दो हो गई, फिर ये एक से दो हो गई, तो दो से चार हो गई, अब चार से आठ होंगे, अब आठ से सोलह होंगे, सोलह से बत्तीस होंगे। इस तरीके से ये एक्सपोनेंशियली ग्रो करते चले जाएंगे हमेशा, ठीक है। तो ये एक है केस आपका, टू the power N इसलिए हो जाता है ये। अब ये time complexity काम नहीं आती है, ये आपको किसी ना किसी तरीके से आपको कम करनी पड़ेगी। अगर मैं आपको इसका कोई इसका एक एग्जांपल दिखा दे रहा हूँ कि ये क्यों नहीं काम आएगी आपकी। तो हमने अभी तक इसमें एक recursion फंक्शन का, अभी हमने recursion फंक्शन देख लिया ना कि कैसे इसको इंप्लीमेंट करना है, तो मैं आपको बता दे रहा हूँ। तो इसको हम कॉल कर देते हैं, फिब ऑफ इंट एन चाहिए हमें, तो return the value of commonly denoted f from a sequence, call the fibonacci sequence such that each number is the sum of two preceding starting with that is example 1 n is equal to 2। तो आपको बस वो नंबर ही चाहिए, ठीक है, एग्जैक्टली आपको उस नंबर पे जो नंबर आता है वो आपको बताना है। तो n equals to three आएगा तो टू रिटर्न करना है, zero one one two, zero one two three. तो हम क्या करेंगे, फिबोनाची नंबर चाहिए हमें, तो फिबोनाची नंबर को हम यहाँ पे पास करेंगे और इसको हम कॉल करेंगे स्टैटिक इंट फिबोनाची नंबर हमें मिल रहा है इंट एक्स, जो इंडेक्स, तो इंडेक्स रख देते हैं इसका नाम एक्चुअली, हमें इंडेक्स निकालना है उसका। तो हमने सबसे पहले क्या देखा, हमने रिटर्न कर दिया सिंपल। मैं पहले रिटर्न करके दिखा दे रहा हूँ आपको कि हमने क्या किया, रिटर्न कर दिया फिबोनाची इंडेक्स माइनस वन पे जो वैल्यू है उसको हम ऐड करेंगे फिबोनाची इंडेक्स माइनस टू पे जो वैल्यू है, ठीक है। उसको मैं थोड़ा सा अंदर कर देता हूँ, ओके। अब बेस कंडीशन हमें कुछ चाहिए होंगी, क्योंकि बिना बेस कंडीशन के ये फॉल्स एरर दे देगा। बेस कंडीशन हमारी क्या थी, अगर इंडेक्स इक्वल्स टू ज़ीरो है तो रिटर्न कर दो ज़ीरो, अगर इंडेक्स इक्वल्स टू वन है तो रिटर्न कर दो वन, अदरवाइज रन कर दो, कोई दिक्कत नहीं है। अगर मैं इसको रन कर दूँ तो आप देखोगे तीनों केसेस सक्सेसफुली सॉल्व हो गए हैं, ठीक है। एन इक्वल्स टू टू इसने रिटर्न कर दिया, टू केस में थ्री रिटर्न कर दिया, केस थ्री था हमारा फोर, वो भी रिटर्न किया। लेकिन अगर मैं इसको सबमिट कर दूँ, या फिर मैं आपको ऑलरेडी टेस्ट केस के थ्रू दिखा देता हूँ ना, यहाँ पे मैं एंटर करने वाला हूँ टेन, अगर मैं इसको रन कर दूँ, हाँ केस वन टेन था तो इसने फिफ्टी फाइव दिया है, और इसमें और भी ऐड कर सकता हूँ, अच्छा ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, एक टेन दे रहा हूँ, केस टू में दे रहा हूँ ट्वेंटी, केस थ्री में दे रहा हूँ थर्टी, और इसको मैं रन कर रहा हूँ। इसमें एक और मतलब इसी तरीके से मैं केस एडजस्ट कर देता हूँ, ठीक है। फोर्टी, देखते हैं कहाँ पे ये हमें एरर देगा, sixty. Now let's run the this, let's run all the test cases, ten twenty forty. Now देख see n to have value from zero to thirty only. Case four में इसमें बोल रखा है, ओके। केस फोर और फाइव हटा दे रहा हूँ मैं, थ्री तक ही ऐड करेंगे हम, तो इसने सारी वैल्यूज़ दे दी हैं, बस दैट्स इट. तो इसका मतलब क्या है, six M S run time जो हमारा है वहाँ तक तो ये करने की कोशिश कर रहा है। अगर मैं इसको सबमिट कर देता हूँ, लेट्स सी, थर्टी क्या लिमिटेशन थी, ओके थर्टी तक ही हमारा टेस्ट केस था, ओके इसने रन कर दिया actually. This is not good actually, that's pretty wild. Submission दे दिया है, beats only seven point two six percent of users with Java. मुझे लगा था ये शायद रन टाइम एरर देना चाहिए इसको, because this is not a good solution actually, this is very bad solution. The hell, okay तो शायद मेरे ख्याल से कांस्टेंट इनके काफ़ी लो हैं, इस वजह से ये इशू नहीं कर रहा है इतना। अगर इसको आप थोड़ा बड़ा करेंगे तो इशू करेगा ये। दैट्स प्रेटी वाइल्ड. ठीक है, तो हम फिलहाल देख लेते हैं कि इसको हम कैसे रिजॉल्व करेंगे। रिजॉल्व करने का मतलब क्या है, इसको हम कैसे हल छोटा करेंगे। अभी आपने देखा कि हमने इसको जब रन किया, सबमिट किया बेसिकली, तो सेवन पॉइंट टू सिक्स परसेंट था। अगर मैं दोबारा रन कर सबमिट करता हूँ इसको नाइन पॉइंट फोर फोर परसेंट, अगर इसको दोबारा मैं सबमिट कर देता हूँ एक बार और, तो nine point four, six point seven four percent ये आ गया है और फोर्टी फाइव, फोर्टी एम बी का स्पेस ले रहा है ये, ठीक है कुछ। Now let's reduce the time. कैसे रिड्यूस करेंगे? तो हमने देखा कि हमने ऑलरेडी कुछ प्रॉब्लम सॉल्व कर ली हैं, subproblums. हम हर प्रॉब्लम को दो प्रॉब्लम में बांट रहे हैं, डिवाइड कर रहे हैं। अब मैंने एफ ऑफ फोर ऑलरेडी यहाँ पे रिजर्व कर रखा है, तो मुझे यहाँ पे सॉल्व करने की ज़रूरत है क्या? थिंक अबाउट इट, नहीं है। तो अगर मैं डायरेक्टली इसी वैल्यू को यहाँ पे डाल देता या इस वैल्यू को यहाँ पे डाल देता तो मेरा काम हो जाता, है ना। यही मैं करने वाला हूँ। मैं क्या करने वाला हूँ, इसको स्टोर करने वाला हूँ। स्टोर करने का मतलब क्या है, उसको पता होना चाहिए कि हाँ हमने इसकी ऑलरेडी वैल्यू निकाल ली है, तो हम इसको दोबारा नहीं करेंगे। हम स्टोर करेंगे इसको एक array के अंदर। तो ज़ीरो, एफ ऑफ ज़ीरो जहाँ पे हमें वैल्यू मिलेगी, ठीक है, जब हमें एफ ऑफ ज़ीरो मिल जाएगी, पहले क्या करेंगे हम माइनस वन माइनस वन हर जगह फिट कर देंगे, फिर हम उसको वैल्यू को स्टोर करना शुरू करेंगे। तो एफ ऑफ सिक्स मुझे अभी पता नहीं है, फाइव मुझे पता नहीं है, फोर मुझे पता नहीं है, थ्री मुझे पता नहीं है, टू मुझे पता नहीं, वन मुझे पता नहीं, ज़ीरो मुझे पता है। हालांकि ज़ीरो की मुझे रिक्वायरमेंट नहीं होगी क्योंकि ज़ीरो की वैल्यू मैं ऑलरेडी दे रहा हूँ। तो यहाँ पे minus one minus one already रहेगा, वन इसमें कोई वैल्यू पड़ेगी नहीं कभी। इसमें मुझे वैल्यू डालनी पड़ेगी। टू की वैल्यू अगर मुझे एक बार मिल जाए तो मैं उसकी वैल्यू डाल दूँ। तो अगर टू की वैल्यू मुझे मिल जाए जो कि है हमारी वन, अब अगर मुझे थ्री की वैल्यू चाहिए होगी तो मैं थ्री की वैल्यू स्टोर कर दूंगा विच इज़ टू, फोर की वैल्यू चाहिए होगी विच इज़ थ्री, फाइव की वैल्यू चाहिए होगी विच इज़ फाइव, एंड सिक्स की वैल्यू चाहिए विच इज़ एट। इस तरीके से मैं स्टोर कर दूंगा इनकी वैल्यूज़ को, और जब भी मुझे एफ ऑफ टू चाहिए होगा तो मैं इसको रिटर्न कर दूंगा, अगर मेरे पास ये वैल्यू पड़ी होगी तो। अगर नहीं पड़ी होगी तो मैं नहीं रिटर्न करूंगा, अगर पड़ी है तो मैं रिटर्न करूंगा, ठीक है। अब ये कैसे वर्क करेगा मैं ये आपको बता दे रहा हूँ। तो हमारे पास ऑलरेडी ये फंक्शन है, अब इसी में एक चेक बस मुझे ऐड करना है कि अगर इफ़ जो array हम बनाएंगे उसके उस इंडेक्स पे array ऑफ एन, तो अगर array हमने दे रखा है zero one two three four five six, अगर सिक्स दे रखा है तो A R R R at six, N minus one I guess रखना पड़ेगा मुझे। सिक्स पे अगर है तो, क्योंकि ज़ीरो पे तो ऑलरेडी ज़ीरो देगा, तो we can actually have that.
ओके, तो अगर is is not equals to minus one या फिर ज़ीरो, अगर आप आ, उस वाले आप इसमें एक चीज़ ये कर सकते हैं कि आप पहले एक array बना लें जिसमें आप माइनस वन वैल्यू माइनस वन डाल दें सब जगह, क्योंकि कुछ केसेस ऐसे अगर आपके array में ज़ीरो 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 फिल होके आया तो यहाँ पे इशू कर जाएगा, तो इसलिए आपको ये मेक श्योर करना पड़ेगा कि उसमें माइनस वन ही हो हर जगह पर, ठीक है। तो ये एक टेस्ट एच केस हो सकता है कि आपके में करना हो। तो अगर माइनस वन नहीं है तो इसका मतलब क्या है, हम ऑलरेडी उस वैल्यू को कैलकुलेट कर चुके हैं, तो हम बस उसी को ही रिटर्न कर देंगे, हम नीचे जाएंगे ही नहीं, हम इसको एग्जीक्यूट करेंगे ही नहीं, दैट्स इट, इतना ही है। कैसे इसको कोड में करेंगे, लेट्स सी दैट. मैं यहाँ पे एक array बना रहा हूँ, int A R R equals to new int, और इसमें कितने इंडेक्सेस तक हमें वैल्यू चाहिए, एन प्लस वन तक, एग्जैक्टली एन प्लस वन, क्योंकि हमें इंडेक्सिंग जो हमारी हो रखी है एन वैल्यू यानी सिक्स सिक्स नंबर का वैल्यू हमें चाहिए, तो हमें सात नम सात वैल्यूज़ का array बनाना पड़ेगा। ओके एंड या दैट्स प्रीटी मच. इसमें मैं एक और चीज़ कर दे रहा हूँ, uh, वो ये कर रहा हूँ, लेट्स सी फर्स्ट एक्चुअली कि ये ऑलरेडी मुझे क्या देगा array के अंदर। तो इंडेक्स हमें मिल गया, यहाँ पे हमें एक array भी मिल रहा है, and let's just check it कि अगर A R R at index not equals to minus one है तो फिर रिटर्न कर दो A R R at index, that's it. और इनमें भी ए आर आर पास कर देंगे हम। अब अगर आपको एक चीज़ ना समझ में आ रही हो कि ये वैल्यू कैसे ऑटोमेटिकली रिप्लेस होंगी और ये array और ये array एक कैसे होंगे, तो वो सब array और arraylist का जो हमारा पहला ट्यूटोरियल था उसमें हमने ऑलरेडी कवर अप कर रखा है, आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं उस वीडियो को। एग्जैक्टली हमने इन डेप्थ समझा था उसमें कि array और arraylist वर्क कैसे करता है। ओके, तो अब अगर मैं इसको रन करता हूँ या फिर मैं डायरेक्टली सबमिट कर देता हूँ, पहले रन करके देख लेते हैं कि ये रन भी हो रहा है कि नहीं। ओके, बिकॉज दैट्स हाँ incompatible types in can not. Okay, मैंने इंट दे दिया यहाँ पे। Let's just run this again. So इसने आउटपुट दिया है ज़ीरो, एक्सपेक्टेड है फिफ्टी फाइव, इसमें भी आउटपुट दिया होगा ज़ीरो, इसमें भी आउटपुट दिया होगा ज़ीरो। क्यों? दैट्स द क्वेश्चन. क्योंकि <laughs> नॉट इक्वल्स टू माइनस वन नहीं आया है इसमें, इसने array जो स्टोर किया है वो ज़ीरो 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 ही स्टोर किया है। तो इसमें हम सबसे पहले माइनस वन स्टोर कर देते हैं हर जगह पे। तो लेस देन या फिर अगर हम यहाँ पे ज़ीरो का चेक लगा दें तब भी हमारा काम चल जाएगा। ज़ीरो पे वैल्यू है अगर तो ठीक है, is not equals to zero है अगर, या सी इट वर्क्स। अगर मैं अब यहाँ पे सबमिट करता हूँ इसको, okay this is not what I see, let's submit it again, that's not what I expecting, weird. Ah okay, एक चीज़ तो हमने करी नहीं ना, हमने यहाँ पे रिटर्न तो कर रहे हैं बट हम स्टोर तो कर ही नहीं रहे हैं इसमें। तो जब तक हम स्टोर ही नहीं करेंगे तो उसको पता कैसे चलेगा, हमें स्टोर भी करना पड़ता है वैल्यूज़ को। तो स्टोर हम करेंगे यहाँ पे A R R at index equals to whatever this will return, just like this, and then return this array of index value. Okay, now if I run this, now you can see beat 100% of users with Java. That's what I was talking about. Now the time complexity just reduced very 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 much. इसको और हम रिड्यूस कर सकते हैं कैसे, अगर हम इसमें, क्योंकि अभी आप क्या देख रहे हो, recursion का हम अभी भी इस्तेमाल कर रहे हैं, तो recursion में क्या है, एक स्टैक स्पेस यूज़ होता है। अगर हम इसको डायरेक्ट फॉर लूप से करना चाहें तो क्या, क्या हम कर सकते हैं? Yes we can do that. So for loop से कैसे करेंगे? एग्जैक्टली इसी तरीके से हमने एक array बनाया है ऑलरेडी, तो इसी array में हम क्या करेंगे, ज़ीरो इंडेक्स पे, लेट्स रब इट, हम क्या करने वाले हैं, इसमें ज़ीरो इंडेक्स पे ऑलरेडी ज़ीरो फिट कर देंगे, क्योंकि हमें पता है उसमें ज़ीरो पे इंडेक्स पे ज़ीरो वैल्यू होगी, वन की वैल्यू वन होती, हमने ऑलरेडी डाल दिया है। अब अगर मैं एक लूप चलाऊं जिसमें मैं क्या करूँगा, मैं टू इंडेक्स से लेके जो एन माइनस वन वैल्यू है वहाँ तक चलाऊँ इसको। अब अगर मुझे टू इंडेक्स की वैल्यू चाहिए तो मुझे कैसे मिलेगी, मैं उसको स्टोर करूँगा ए आर आई एट पे, यानी कि ज़ीरो वन टू इस इंडेक्स पे अगर हमें वैल्यू चाहिए, क्योंकि ज़ीरो पे हमने ज़ीरो डाल दिया, वन पे हमने वन डाल दिया, अब अगर ज़ीरो वन टू पे इंडेक्स पे हमें वैल्यू चाहिए तो वो हमें कैसे मिलेगी, इन दोनों का एडिशन करके, यानी कि वन प्लस ज़ीरो वन।
थ्री इंडेक्स पे वैल्यू चाहिए तो टू मिल जाएगा। तो ए आर आई एट यानी कि दो का जो दो नंबर, तो fibonacci सीरीज़ में जो दूसरे नंबर पे वैल्यू आएगी वो हमारी होगी वन। तो वो कैसे मिलेगी? अगर मैं कहूँ आई माइनस वन पे जो वैल्यू है प्लस कर दूँ A R I at I minus two पे जो वैल्यू है, यानी two minus two zero, two minus one one. इसी तरीके से स्टोर करता चला जाएगा ये A R I at I पे, और एट लास्ट हम रिटर्न कर देंगे A R at I minus one को। ठीक है, let's add a new page now. अब इसको हम देख लेते हैं इसमें करके ऑलरेडी कि कैसे ये होगा। सबसे पहले मैं क्या करूँगा, ए आर आर एट ज़ीरो पे मैंने डाल दिया zero, A R R at one पे मैंने डाल दिया वन। फिर मैंने एक फॉर लूप चलाया, int I equals to two I less than N and I plus plus. Now simply actually less than N ना करके एन प्लस वन चाहिए ना, तो इक्वल्स टू एन कर दूँ, ठीक है। तो हमारे पास ए आर आई एट निकालना है हमको, यानी कि सेकेंड इंडेक्स पे जो वैल्यू है वो हमें चाहिए, उसमें हमें क्या डालना पड़ेगा, जो प्रीवियस वैल्यूज़ हैं हमारे पास, यानी कि I minus two plus A R R at I minus one, उसको स्टोर कर दूँ अगर मैं, और फिर मैं क्या करूँगा, रिटर्न कर दूँगा A R R at I sorry N minus one को, एन को रिटर्न कर देते हैं, एन प्लस वन वैसे भी हमने array बना रखा है, और इसको मैं हटा दे रहा हूँ, तो इसको मैं कॉल नहीं करूँगा बेसिकली। तो पहले हम रन करके देखते हैं कि ये चलेगा या नहीं चलेगा। पहले तो it works, okay, let's submit it. क्या ये हंड्रेड परसेंट यूजर्स को बीट करेगा? It's run time error, A R R at one, okay that's pretty wild. Index one out of bounds for length one, हाँ ओके। तो इसमें ये बोल रहा है कि अगर, अब हमें यहाँ पे चेक करना पड़ेगा कि हमने यहाँ पे क्या किया है, ए आर आर वन हम यहाँ पे करने तो लगे हैं, बट अगर एन की लेंथ जो है वो ज़ीरो ही है तो उस केस में क्या करोगे आप? एन की लेंथ अगर ज़ीरो है तब क्या करोगे आप? तो ज़ीरो है अगर, तो हम ऑलरेडी रिटर्न कर देंगे ज़ीरो को।
और अगर एन की लेंथ वन है तो हम रिटर्न कर देंगे वन। हाँ, अगर ज़ीरो है तो ज़ीरो रिटर्न करेंगे, वन है तो वन रिटर्न करेंगे, वन है तब भी ज़ीरो रिटर्न होगा एक्चुअली, ज़ीरो तो होना ही नहीं चाहिए I guess. Let's submit it again, wrong answer. अगर वन है तो आउटपुट ज़ीरो है, एक्सपेक्टेड वन है। ओके, बट fibonacci सीरीज़ में पहला नंबर तो ज़ीरो ही है, नहीं? Let's see actually, f of zero zero है, एफ ऑफ वन वन है। ओके दैट्स गुड, ठीक है। तो इसको रिटर्न वन करना है, दैट्स इट, इसमें इतना ही है, बाकी तो सारे टेस्ट केसेस पास ही हो गए। Let's run this and submit it and you can see beats hundred percent of users with Java. Now क्या हम इसको और सिंप्लीफाई कर सकते हैं? अब मैंने आपको दो तरीके दिखा दिए, एक मेमोराइजेशन का, एक tabulation का। जो अभी दिखाया है वो tabulation मेथड है, उसमें हम सारी वैल्यूज़ कैलकुलेट कर रहे हैं और जो लास्ट इंडेक्स पे वैल्यू होती है उसको हम रिटर्न कर देते हैं। ये हो गया हमारा tabulation मेथड। memoisation मेथड में हम सारी जो recursion के मेथड्स में जो वैल्यूज़ हम कैलकुलेट हो रही हैं उनको हम सेव करके यानी कि मेमोराइज करते हैं, उसको हम उसको कहते हैं कि आप याद रखो इस वैल्यू को, दोबारा कैलकुलेट मत करना अगर तुम्हारे पास ऑलरेडी तुमको याद है इसकी वैल्यू, ठीक है। तो ये एक तरीका हो गया। उसके बाद अब हम क्या करने वाले हैं, इसको और रिड्यूस करने वाले हैं। क्या हमें बिना array के भी हमारा काम हो सकता है, क्या हो सकता है ये काम, वो चीज़ हम देखने वाले हैं। अब इस आ, इसमें हमने नोटिस किया एक ज़ीरो वन, फिर वन, फिर टू, फिर थ्री, फिर फाइव, फिर एट। अब ए आर एट ज़ीरो पे वैल्यू है ज़ीरो, ए आर एट वन पे वैल्यू है वन, ए आर टू पे वैल्यू है वन, ए आर थ्री पे वैल्यू है टू, ए आर फोर पे वैल्यू है आपकी थ्री और ए आर फाइव पे वैल्यू है आपकी फाइव। अब इंटरेस्टिंगली अगर आप देखोगे, आपको ये वैल्यू अगर निकालनी है तो बस आपको ये और ये वैल्यू पता होनी चाहिए। अगर आपको ये वैल्यू निकालनी है तो आपको ये वैल्यू और ये वैल्यू पता होनी चाहिए। इसको निकालने के लिए आपको इसकी और इसकी ज़रूरत पड़ेगी, इसको निकालने के लिए आपको इसकी इसकी ज़रूरत। तो क्या मैं कह सकता हूँ कि सिर्फ दो वैल्यू से हमारा काम चल सकता है? यस, चल सकता है। तो अगर मैं दो वेरिएबल बना लूँ कि प्रीवियस वैल्यू मुझे मिल जाए और प्रीवियस टू वैल्यू मिल जाए, यानी कि प्रीवियस का भी प्रीवियस, तो मुझे करंट वैल्यू मिल जाएगी। दैट्स प्रीटी मच. क्या हम इसको कह सकते हैं? Yes, we can say that. तो अगर मैं प्रीवियस वैल्यू ज़ीरो दे दूं और प्रेव टू की वैल्यू वन दे दूं, तो करंट वैल्यू मेरी क्या होगी? प्रीवियस प्लस प्रीवियस के भी प्रीवियस वाली जो वैल्यू है वो मेरी करंट वैल्यू बन जाएगी। अगर आप देखोगे फिर मैं इसको चेंज कर दूंगा, मैं एक एक स्टेप आगे बढ़ा दूंगा। अब क्या करूंगा, प्रेव की प्रेव टू की वैल्यू कर दूंगा मैं प्रेव, और मैंने करंट निकाल लिया है तो करंट वैल्यू मेरी बन जाएगी प्रीवियस वैल्यू। फिर से मैं दोबारा करंट निकालूंगा इन दो के लिए, अब इन दो के साथ नेक्स्ट वैल्यू इसकी, फिर ऐसे रिपीटेडली मैं करता चला जाऊंगा और मेरा काम हो जाएगा। अगर मैं इसको दिखाऊं आपको करके, let's just remove all of this, just remove this actually, int prev equals to 0, int prev 2 equals to 1, and uh, अगर मैं यहाँ पे कर रहा हूँ अब इसको, तो हमें क्या करना है, simple int current equals to prev plus prev 2, फिर मैं इसको रिप्लेस करूँगा, प्रेव 2 मेरा बन जाएगा प्रेव और प्रेव मेरा बन जाएगा करंट, और फिर मैं रिटर्न कर दूंगा क्या, दैट्स द क्वेश्चन, क्या रिटर्न करेंगे हम, प्रीवियस वैल्यू या करंट वैल्यू। वैसे अगर मैं चाहूँ तो यहाँ पे मुझे प्रीवियस वैल्यू करनी होगी क्योंकि करंट वैल्यू मेरा बाहर है ही नहीं, तो मैं इसको रिटर्न कैसे कर दूंगा, करंट तो मैं अंदर इनिशियलाइज कर रहा हूँ। तो अगर मैं इसको रन करूँ, लेट्स सी एक्चुअली, पहले रन करके देखते हैं कि ये वर्क कर रहा है नहीं कर रहा है। एन इक्वल्स टू टेन मैंने दिया, एक्सपेक्ट आउटपुट आया थर्टी फोर, एक्सपेक्टेड आया फिफ्टी फोर। क्या मिस्टेक हो गई इसमें, लेट्स सी। तो हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे, आई इक्वल्स टू टू था हमारा, ओके लेस देन टू चला गया, लेस देन एन प्रेव, तो ज़ीरो और वन की वैल्यू तो मुझे पता है, टू की वैल्यू मुझे निकालनी थी, तो ज़ीरो प्लस वन मैंने किया तो आया वन करंट में, और प्रेप टू अब मेरा हो जाएगा वन, ओके उल्टा कर दिया मैंने इसलिए ये काम नहीं कर रहा, दैट्स दैट. तो प्रीवियस वैल्यू वन है, प्रीवियस टू की वैल्यू जो है वो ज़ीरो होगी। I think now it should work, yes. अगर मैं अब इसको सबमिट कर दूं कि मेमोरी क्या यूज़ हो रही है, क्या है, space complexity हमारा पैरामीटर होता है, time complexity हमारा पैरामीटर होता है कि हमारा प्रोग्राम कैसा है। ओके, सो हमने स्पेस कॉम्प्लीमेंट्री जो space complexity है उसको इम्प्रूव कर दिया है, जो हमारा time complexity है उसको भी हमने इम्प्रूव कर दिया है। Make sure to like, subscribe and share and comment. Okay, यहाँ पे शेयर कर दो, सब्सक्राइब कर दो, कमेंट कर दो, लाइक कर दो, बेल आइकन को दबा दो ताकि ऐसे और भी वीडियोज़ मैं बना के डालूँ। और इंटरेस्ट, अगर आप लोग लाइक शेयर सब्सक्राइब करते हो तो इंटरेस्ट बढ़ा रहता है, तो वो करने में ज़्यादा मदद होती है। एंड या दैट्स इट। सब्सक्राइब जरूर कर लेना, बेल आइकन दबा लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।